नमस्कार दोस्तों, welcome to channel Learn to Earn by AKR. So before starting the video, छोटा सा disclaimer, no buy no sell recommendation given in this channel. For such kind of advices please contact your investment advisor. This video is only for educational purpose. So friend, today we would be discussing about IndiaMART Intermesh Limited. Okay, so reason behind क्या है, because company ने बोनस अनाउंस किया था और उसका Record date काफी नजदीक आ गया है, ठीक है। सो अभी हम लोग चेक करेंगे वेदर अभी सही समय रहेगा क्या नए इन्वेस्टमेंट के लिए या फिर पेपर ट्रेड करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं about IndiaMART Intermesh Limited. So IndiaMART Intermesh Limited जो कंपनी है एक ई कॉमर्स कंपनी है and is the first and the largest B2B digital marketplace in the in the country. Today stands out as a game changer in on B2B landscape. It focuses on integrating small and medium businesses into new paradigm with speed and ease. ठीक है, सो, काफी बड़ी कंपनी है, काफी अच्छी कंपनी है, बहुत ये छोटे और बड़े निवेशक को एक साथ जोड़ती है, ठीक है, बिजनेस छोटे और बड़े बिजनेसेस को एक साथ जोड़ने का काम करती है। तो चलिए इसका फंडामेंटल को थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। कंपनी क्या है, मार्केट कैप क्या है कंपनी का, 18,093 करोड़ का है। करंट प्राइस कंपनी का है 5,910। कंपनी ने हाई बनाया था 6,101 का और लो है 3,676। स्टॉक का पी है 65.7, बुक वैल्यू 674 और डिविडेंड यील्ड 0.17, तो आरओसी 17.5%, आरओई 13.9% और फेस वैल्यू कंपनी का है 10। सो बुक वैल्यू से काफी ऊपर ट्रेड कर रही है, थोड़ा सा ये चिंता का विषय है। सो, चलिए हम लोग डायरेक्टली चेक करते हैं कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस क्या आया था लास्ट ईयर से कंपेयर फटाफट करते हैं, ठीक है। सो, इसको अगर चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पर प्रॉफिट दिया हुआ, प्रॉफिट एंड लॉस अगर ईयर ऑन ईयर अगर कंपेयर करते हैं तब, ठीक है। सो ईयर ऑन ईयर ये देखिए यहाँ पर, सो ये है आपका मार्च 2022 और ये है आपका मार्च 2023। कंपनी का सेल्स पर्सपेक्टिव से देखिएगा तो कंपनी का 2022 में सेल्स जो था 751 करोड़ का था, अभी 939। तो सेल्स तो काफी अच्छा जंप किया, लेकिन क्या प्रॉफिट जंप किया? तो प्रॉफिट देखिए लास्ट ईयर 312 का था, अभी दो सौ बासठ का, तो उन्होंने एक्सपेंस को कंट्रोल नहीं किया और इस कारण से इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट डिक्लाइन कर गया। सिमिलरली अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स को चेक करें तो 403 का था, अभी कितना है 345 का था, तो इनका प्रॉफिट अच्छा खासा डिक्लाइन हुआ है। और अगर लास्ट ईयर से भी कंपेयर करें, 2021 से भी कंपेयर कीजिएगा, उनका प्रॉफिट उससे भी कम आया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का लास्ट ईयर 310 करोड़ का था, अभी 272 करोड़, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट भी डिक्लाइन किया है। सिमिलरली ईपीएस को भी चेक कीजिएगा तो ईपीएस भी डिक्लाइन यहाँ पर दिख रहा है। सो ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट अच्छा नहीं था अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन करें तो, ठीक है। सो चलिए कंपनी का आ, ये चेक कर लेते हैं, शेयर होल्डिंग pattern को चेक करते हैं तो क्या ऐसा कुछ चेंजेस है। तो कंपनी का शेयर होल्डिंग pattern में अगर आप चेक कीजिएगा तो देखिए प्रमोटर का शेयर है 49.22 दिसंबर में था, अभी कितना है 49.22, मतलब सिमिलर मेंटेन है, कोई भी चेंजेस नहीं है। एफ आई 25.38, अभी क्या है 26.60, मतलब एफ आई ने थोड़ी सी खरीदारी की है।
थोड़ी खरीदारी की है। आ, अगर सिमिलरली अगर डीआई का चेक करें तो 5.81 से 5.62 हुआ है, मामूली सा चेंजेस है। पब्लिक ने 19.46 से 18.45 मतलब उन्होंने शेयर को बेचा है। तो यहाँ पर बस इंक्रीमेंट किसका हुआ है, एफआईआई ने अपने स्टेक को बढ़ाया है, वो भी 1.30% अप्रोक्सीमेटली बढ़ाया है। तो ठीक ठाक इंप्रूवमेंट ही है, कोई डराने वाली चीज यहाँ पर दिख नहीं रहा कि pattern कोई ऐसा चेंजेस है, प्रमोटर भाग रहे हैं, ऐसा कुछ भी दिख नहीं रहा, ठीक है। तो चलिए इसका टेक्निकल एस्पेक्ट को चेक करते हैं। तो टेक्निकल एस्पेक्ट क्या बता रहा है कि देखिए कंपनी का चार्ट जो है ये डेली चार्ट है, यहाँ पर देख सकते हैं इसका SUPPORT जो निकल कर आ रहा है, ठीक है। एक एक कैंडल जो है यहाँ पर जो भी कैंडल है आपको आप देख रहे हैं सभी वन डे का कैंडल है। अगर मैं इसको जूम इन करता हूँ, मैं थोड़ा छोटा और करता हूँ तो देखिए ये काफी गिरावट इसमें इस कंपनी में आया था। ये लास्ट इसका आप हाई चेक कर सकते हैं, इसने इसका हाई जो था अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर लगभग 9802 से, और यहाँ पर एक डबल डबल टॉप जैसा pattern, यहाँ पर एक टॉप है, दूसरा टॉप इस जगह पे, दोनों जगह से बनाकर ये काफी गिरावट यहाँ पर आ चुका है। आने के बाद अभी कंपनी अच्छी चीज क्या है, ये कंपनी अपने जो डिक्लाइन होने के बाद, गिरावट होने के बाद देखिए इस जगह पे गिरी तो सैंतीस सौ, थर्टी सेवन हंड्रेड तक गिरते हुए आ गई, और उसके बाद अभी जो रहता है इस रेट के अराउंड में आकर के लगभग 5500 के अराउंड में आकर के इन्होंने बोनस, बोनस Announcement किया। तो काफी अच्छी चीज है, ठीक है, काफी अच्छा चीज है। तो यहाँ पर एक pattern सा क्रिएट हुआ है, मैं बता देता हूँ आपको pattern. ये देखिए इस जगह इस तरीके का एक pattern क्रिएट हुआ, यहाँ पर देखिए, ठीक है, एक यहाँ पर double bottom sort of pattern create हुआ, क्योंकि ये आपका लो था, दूसरा लो ये इस जगह पे तो हायर लो बना। और देखिए ब्रेकआउट का जो लेवल था ना five thousand seven seven seventy, पांच हजार सात सौ सत्तर का ये नेकलाइन था, उसको तोड़ करके का अच्छी खासी अभी यहाँ पर अच्छा कैंडल बन गया है। तो पॉजिटिव मोड में चली गई है कंपनी का प्राइस, ठीक है। सो अभी chart pattern वन डे का chart pattern पॉजिटिव है, कुछ भी खराबी नहीं है। Moving average and super trend everything बोल रहा है कि बाइंग मोड में है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और काफी कम रेट में, मतलब अगर हाई से चेक करें तो 9000 के प्राइस आकर के नीचे प्राइस में ये कंपनी बोनस Announcement कर रही है, ठीक है। तो एक ऐसा नहीं कि कंपनी का प्राइस बहुत हाई चल रहा है और उसके बाद वो बोनस दे रही है, ये कंपनी का प्राइस बहुत ही लो चल रहा है, उसके बाद कंपनी ने बोनस Announcement किया, ये एक पॉजिटिव चीज है। और दूसरा चीज क्या है, मैंने डेली चार्ट बता दिया, वीकली चार्ट जो कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होता है, यहाँ पर देखिए moving average का क्रॉसओवर बाई साइड में है, प्लस सुपर ट्रेंड भी बोल रहा है बाई, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, आपको इंडिकेटर्स बोल रहा है बाई। और ये लेवल, ये लेवल या, यानी कि 6010 के ऊपर अगर चला जाता है तो फिर अच्छा खासा मूवमेंट ऊपर की ओर यहाँ पर आ सकता है। बस कैंडल यहाँ इसके ऊपर सस्टेन करना चाहिए, और अगर इसी रेंज में रहा तो इसी रेंज में फंसा रहेगा। लेकिन chart pattern बोल रहा है, बहुत ही खूबसूरत chart pattern है, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
ठीक है, और Announcement क्या उसको फटाफट चेक करते हैं। तो Announcement ये है कि in pursuance to the above, this is to inform you that board of directors of the company have revised the record date and fixed Wednesday June 21, जून 21 2023 को उन्होंने Record date बोला है for the purpose of determining the list of equity share holders of the company whose name appears in the register. ठीक है, क्या क्या है तो and and allotment of bonus equity shares in proportion of one equity shares of rupees 10 each fully paid up for every one equity shares of rupees 10 each fully paid up. तो मतलब एक के बदले एक share, वन इज टू share, इतना कंफ्यूजन की बात नहीं है। I know that थोड़ा ग्रीक हैंड राइटिंग लग रहा होगा, लेकिन इनका कहना है कि एक इक्विटी शेयर जिसका फेस वैल्यू 10 है और वो आपको मिलेगा पेड अप, आपको पेड अप मतलब मिलेगा one equity, one equity share existing equity share अगर आपके पास है तो आपको एक के बदले में एक SHARE मिलेंगे, उसका फेस वैल्यू 10 ही रहेगा। तो बोनस शेयर्स का फेस वैल्यू डिक्रीज नहीं होता है। फेस वैल्यू आप यहाँ पर अभी जब मैं रीड आउट कर रहा था आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर फेस वैल्यू कंपनी का 10 लिखा हुआ था। ठीक है, तो ये फेस वैल्यू डिक्रीज नहीं होगा, फेस वैल्यू आपका 10 ही रहेगा। स्प्लिट जब होती है तब कंपनी का फेस वैल्यू डिक्रीज होता है। ठीक है, सो आपको याद क्या रखना, अगर आपके पास शेयर्स हैं ऑलरेडी आपके अकाउंट में है, डीमैट अकाउंट में, तो आपको जून 21 तक इसको मेंटेन करके रखना पड़ेगा, तभी आपको बोनस शेयर्स मिलेगा, अदरवाइज आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, अगर आप पेपर ट्रेड करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि कंपनी का प्राइस जो रहता है बहुत ही नीचे स्तर से ऊपर की ओर जा रही है, तो ये बहुत अच्छा समय जो होता है ना पेपर ट्रेड करने के लिए, और छोटे निवेशक जो है अभी एंट्री करेंगे, क्योंकि प्राइस जो रहता है ना अभी और घट जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो जब आधा प्राइस हो जाएगा तो छोटे निवेशकों को भी मौका मिलेगा इस कंपनी में ट्रेड करने का। अभी चूंकि प्राइस बहुत हाई है तो अभी बहुत लोग इससे, इस शेयर से दूर रहते हैं। ठीक है, और जब प्राइस कम हो जाएगा तो छोटे निवेशक भी इसमें एंट्री करना स्टार्ट करेंगे। तो बोनस और स्प्लिट इसलिए किया जाता है ताकि छोटे निवेशक इसमें एंट्री ले पाए। ठीक है, तो आपको याद रखना है वन इज टू वन आपको बोनस मिल रहा है, और डेट Record date जो है यहाँ पे देखिए वन इज टू वन आपको bonus, one is to one issue of equity shares, और अगर आपके पास एक शेयर्स हैं तो आपके, आपके अकाउंट में दो शेयर्स हो जाएंगे। बस आपको जून 21 2023 तक आपको इसको Record date तक मेंटेन करना रहेगा। ठीक है, सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इट्स अ रिक्वेस्ट अगर, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो। आज के लिए बस इतना ही। Alok Roy signing off, thank you.